Hey guys, I welcome you all to this channel. So आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं train. हमने टाइम एंड डिस्टेंस के कंप्लीट जो टाइप्स है सब कुछ कवर कर लिया है। सो, आज से हम पढ़ेंगे train के क्वेश्चंस और train में जो टाइप्स है वो भी कवर करेंगे और train में जो जो कॉन्सेप्ट है उसे धीरे धीरे जो है वीडियो वाइज वीडियो जो है कवर करते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं train. तो जैसे कि हमने टाइम ऑन डिस्टेंस में पढ़ा था कि जो किलोमीटर पर आवर और मीटर पर सेकेंड को अगर चेंज करना है तो किसका मल्टीप्लाई करते हैं। तो अगर किलोमीटर पर घंटे को मीटर पर सेकेंड में चेंज करना है तो किसका मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव बाई एटीन का। मतलब किलोमीटर को किलोमीटर पर घंटे को मीटर पर सेकेंड में मल्टीप्लाई करना है तो हम जो है पाँच बटे अठारह का मल्टीप्लाई कर देंगे जो भी दिया होगा किलोमीटर पर घंटे में, और वो आ जाएगा हमारा मीटर पर सेकेंड में। और अगर मीटर पर सेकेंड में दिया है तो उसमें अगर मल्टीप्लाई कर दें एट्टीन बाई फाइव का तो जो आंसर आएगा वो होगा हमारा किलोमीटर पर घंटे में। सो ये दो कॉन्सेप्ट हमने पहले पढ़ा था, तो इसे आप याद रखें। और इसमें और कुछ चीज़ें देखते हैं train में, कुछ छोटी छोटी बातें। So suppose this is a train, ये एक train है, मान लेते हैं इसका लंबाई क्या है, एल है, और ये एस स्पीड से जा रही है। यहाँ पे कोई व्यक्ति है जिसे train जो है क्रॉस करेगा, पास करेगा। तो अगर ये train इस व्यक्ति को पार करेगा तो वो कितनी लंबाई को पार करेगा, जो होगा train की लंबाई के बराबर, ठीक है। तो अगर एक train किसी व्यक्ति को पार कर रही है तो वो खुद की लंबाई को पार करेगा। तो यहाँ पे अगर हम डिस्टेंस, जो फॉर्मूला हमने पढ़ा था कि जो स्पीड होता है, चाल होता है, चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। तो यहाँ पे जो दूरी आएगा, train अगर किसी व्यक्ति को पास कर रही है तो जो दूरी आएगा वो क्या होगा, इस train की लंबाई, मतलब क्या होगा, एल, ठीक है। अगर कोई प्लेटफॉर्म, अगर कोई train जो है एल लंबाई का है और किसी प्लेटफॉर्म को पार कर रही है, this is platform, तो अगर किसी प्लेटफॉर्म को पार कर रही है तो वो खुद की लंबाई और इस प्लेटफॉर्म की लंबाई दोनों को पार करेगी, तभी वह इस पूरी प्लेटफॉर्म को पार करेगी। मतलब train यहाँ से आई तो यहाँ से इंटर की train, तो train प्लेटफॉर्म को पार करेगी और train जब तक बाहर ना निकल जाए, मतलब जो इसका लास्ट पॉइंट है train का वो यहाँ तक ना आ जाए, तो जब तक वो प्लेटफॉर्म को पार नहीं करेगी, यही माना जाएगा। सो, अगर वो किसी प्लेटफॉर्म को पार कर रही है, मतलब प्लेटफॉर्म की लंबाई और खुद की लंबाई दोनों को पार करेगी। मान लेते हैं प्लेटफॉर्म की लंबाई जो है एल पी है, तो कौन सी दूरी पार करेगी वो, खुद की लंबाई एल प्लस प्लेटफॉर्म की लंबाई एल पी। तो ये दो कॉन्सेप्ट हैं। एक चीज़ और यहाँ पे देख ले रहे हैं, अगर प्लेट कोई train है एल किसी ब्रिज को पार कर रही है, ठीक है, तो ब्रिज को पार करेगी मतलब ये लंबाई को पार करेगी। सो ब्रिज की ब्रिज को पार करेगी मतलब इस, ये ब्रिज का स्टार्टिंग पॉइंट, ये ब्रिज का लास्ट पॉइंट, तो इस दूरी यहाँ से गुजरेगी train, यहाँ से गुजरेगी, तो train जो है खुद की लंबाई और इस ब्रिज की लंबाई मान लेते हैं एल बी है, तो कौन सी लंबाई पार करेगी, एल प्लस एल बी, ठीक है। तो हमने जाना अगर किसी पॉइंट को पार कर रही है तो खुद की लंबाई को पार करेगी, किसी लंबे ऑब्जेक्ट को पार कर रही है तो खुद की लंबाई और उस ऑब्जेक्ट की लंबाई दोनों को पार करेगी, वही उसके द्वारा चली गई दूरी में कवर किया गया डिस्टेंस होगा। तो इस छोटी-छोटी कॉन्सेप्ट पे एक दो क्वेश्चन यहाँ पे कर ले रहे हैं। तो जैसे कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट यहाँ पे दिख रहा है कि अब एक 450 मीटर लंबी train 150 मीटर लंबी प्लेटफॉर्म को 15 सेकेंड में पार कर लेती है, तो train का स्पीड बताना है किलोमीटर पर घंटे में, ठीक है। तो देखिए train की लंबाई यहाँ पे दिया हुआ है क्या, train की लंबाई दिया है 450 मीटर, 450 मीटर, और एक प्लेटफॉर्म है यहाँ पे जिसकी लंबाई दिया है 150 मीटर, और ये train जो है इस लंबाई को, इस प्लेटफॉर्म को कितने समय में पार करती है, वो है 15 सेकेंड। कितना, 15 सेकेंड। तो हमें क्या निकालना है, इस train का स्पीड। तो हमको पता है कि चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय, ये हमें पता है। तो यहाँ पे दूरी कौन सा होगा, खुद की लंबाई और ये लंबे ऑब्जेक्ट की लंबाई, मतलब दूरी की जगह में क्या लिखेंगे हम, 450 प्लस 150 बटा समय, समय कितना लगा है 15 सेकेंड। तो ये आ गया हमारा आंसर मीटर पर सेकेंड में। इसको और सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 500 प्लस 100 600 डिवाइड बाई फाइव फिफ्टीन, पंद्रह चौको साठ, मतलब आ गया 40 मीटर पर सेकेंड। क्वेश्चन में बोला है कि किलोमीटर पर घंटे में चेंज करना है, तो हमें पता है कि मीटर पर सेकेंड को अगर किलोमीटर पर घंटे में चेंज करना है तो हम अठारह बटे पाँच का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा किलोमीटर पर घंटा। इसको अगर और कैंसिल कर दें तो पाँच अट्ठे चालीस, अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, अठारह पंचे नब्बे, अठारह छक्का एक सौ अठारह, एक सौ चालीस किलोमीटर पर घंटे। सो, ये कॉन्सेप्ट पे जो हमने पढ़ा है कि किसी प्लेटफॉर्म को पार करेगी तो खुद की लंबाई और उस प्लेटफॉर्म की लंबाई की दूरी को कवर करेगा। तो एक क्वेश्चन ये हो गया। एक और बेसिक क्वेश्चन यहाँ पे कर ले रहे हैं, एक आदमी को पार करने वाला क्वेश्चन।
सो क्या बोला है कि एक train एक आदमी को 20 सेकेंड में चौवन किलोमीटर पर घंटे की स्पीड से पार करता है। तो बताओ then find a man how much time तो बताओ कि train जो है 100 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को कितने समय में पार कर लेगा। मान लेते हैं ये क्या है, एक train है जो कि किसी आदमी को 20 सेकेंड में चौवन किलोमीटर पर घंटे की स्पीड से पार करती। train का जो स्पीड है वो क्या है, चौवन किलोमीटर पर घंटा, और यहाँ पे कोई आदमी खड़ा है उसको पार करता है कितने सेकंड में, 20 सेकंड में पार कर लेती है। क्या बोल रहा है कि एक train है, मान लेते हैं इसका लंबाई कुछ हमें लंबाई नहीं दिया है, train का स्पीड दिया है चौवन किलोमीटर पर घंटा और किसी आदमी को 20 सेकंड में पार कर लेती है। तो हमें ये बताना है कि कितने समय में train जो है 100 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार कर लेगी। तो सबसे पहले हमें ये लंबाई ज्ञात करना पड़ेगा, क्योंकि नेक्स्ट जो स्टेप है किसी प्लेटफॉर्म को पार करने के लिए तो खुद की लंबाई और प्लेटफॉर्म की लंबाई दोनों चाहिए होता है। तो अगर यहाँ पे हम एल निकालें तो वो हमारा पहला स्टेप होगा। तो जैसे कि हमें पता है कि ये किसमें टाइम दिया है ट्वेंटी सेकेंड में, और ये किया है किलोमीटर पर घंटे में, और अगला जो प्लेटफॉर्म की लंबाई है वो किसमें है, मीटर में है। तो सबसे पहले हम इस स्पीड को मीटर पर सेकेंड में चेंज करेंगे तो वो एक ही यूनिट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो जैसे कि एस दिया है चौवन किलोमीटर पर घंटे, तो हमें किसमें कन्वर्ट करना है, मीटर पर सेकेंड में। तो किलोमीटर को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए हमें पाँच बटे अठारह का मल्टीप्लाई करना पड़ता है। तो अठारह दूना छत्तीस, अठारह तिहाई चौवन, कितना हो गया, पंद्रह मीटर पर सेकेंड। तो ये train का स्पीड आ गया किसमें, मीटर पर सेकेंड में। अब हमें पता है कि कोई train जो है किसी ऑब्जेक्ट को, किसी आदमी को पार करता है तो उसके लिए जो दूरी होता है, जो दूरी कवर करेगा, कौन सा कवर करेगा, जो train की लंबाई होगी। तो दूरी कौन कौन सा कवर करेगा, एल। ठीक है, अब यहाँ पे हम फॉर्मूला लगा देते हैं, कौन सा, speed. Speed is equal to क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, चाल बराबर दूरी बटा समय। तो चाल कितना है, पंद्रह मीटर पर सेकेंड, डिस्टेंस एल, और टाइम कितना लग रहा है, बीस सेकेंड। तो अगर हम इसको सॉल्व करें तो पंद्रह गुणा बीस कितना आ गया, पंद्रह दूना तीस, तीन सौ मीटर। तो हमें क्या पता चल गया कि एल, उस train की लंबाई हमें पता चल गया तीन सौ मीटर। अब बोल रहा है कि सौ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को कितने समय में पार करेगा। तो ये हो गया हमारा train जिसकी लंबाई है 300 मीटर और इसका स्पीड है मीटर पर सेकेंड में 15 मीटर पर सेकेंड। और यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म है जिसकी लंबाई है 100 मीटर। अब ये train इस प्लेटफॉर्म को पार करेगी तो जो लेंथ, जो दूरी तय करेगी वो कौन कौन सा होगा? खुद की लंबाई मतलब 300 मीटर प्लस उस प्लेटफॉर्म की लंबाई 100 मीटर। तो कितना हो गया ये? 400 मीटर। और हमें टाइम निकालना है तो हमें पता है कि डिस्टेंस इज इक्वल टू या फिर चाल बराबर दूरी बटा समय। हमें समय निकालना है तो समय बराबर कितना हो जाएगा? दूरी बटा चाल। दूरी कितना है? 400 मीटर। और चाल कितनी चाल से चल रही है train? 15 मीटर पर सेकेंड। इसको अगर हम क्रॉस, इसको अगर कैंसिल करें तो पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच अठे चालीस, ठीक है ना? तो अस्सी बटा तीन सेकेंड, या इसको और सॉल्व करेंगे तो तीन दूना छः, कैरी दो, तीन छः अठारह, उन्नीस बीस, दो बटा तीन सेकेंड। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा छब्बीस दो बटा तीन सेकेंड, ठीक है। सो इस टाइप के क्वेश्चन को हम ऐसे बेसिक से करेंगे, ठीक है। आई, आपको ये स्टेप्स जो है फॉलो करने पड़ेंगे, ये छोटे-छोटे पॉइंट्स जो हैं ये आपको याद होने चाहिए। तो चलिए कुछ और क्वेश्चन करते हैं train से। सो जैसे कि क्वेश्चन यहाँ पे दिख रहा है कि एक train एक खंभे को 10 सेकेंड में और 250 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 15 सेकेंड में पार करती है, तो train की चाल एवं लंबाई ज्ञात करो। सो इस टाइप के क्वेश्चन को भी हम एक तो बेसिक से कर सकते हैं, जैसा हमने पढ़ा है कि किसी पॉइंट को पार करेगा तो train खुद की लंबाई और किसी प्लेटफॉर्म को पार करेगा खुद की लंबाई और प्लेटफॉर्म की लंबाई दोनों को पार करना पड़ेगा। लेकिन इस टाइप के क्वेश्चन को उस बेसिक से करेंगे तो ज़्यादा लंबी हो जाएगा, जैसे हमने अभी बेसिक से किया था। तो इसका एक और तरीका ये है कि एक train जो है एक खंभे को खंभे को पार कर रही है, मतलब मान लेते हैं train की लंबाई क्या है, एल है, तो खंभे को पार करेगी मतलब खुद की लंबाई को पार करेगी, इतना हमने पढ़ा है। और उसे वो 10 सेकेंड में पार करती है, जो टाइम लग रहा है वो कितना है, 10 सेकेंड, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि और 250 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 15 सेकंड में पार करती है। तो 250 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार कर रही है, इसका मतलब क्या हुआ कि खुद की लंबाई, train की लंबाई और 250 मीटर प्लेटफॉर्म की लंबाई दोनों को पार करेगी, इसका मतलब ये हुआ। और इसे जो है 15 सेकेंड में पार कर लेती है। हमें क्या निकालना है, train की चाल और train की लंबाई, मतलब एल निकालना है और train की चाल निकालना है। तो अगर हम दूसरे वाले इक्वेशन में पहले वाले इक्वेशन को घटा दें तो कितना आएगा, एल से एल कट जाएगा, तो कितना आएगा इधर 250 मीटर और इधर कितना आ गया 15 में 10 घटाएंगे तो 5 सेकेंड। इसका मतलब ये हुआ कि 5 सेकेंड में 250 मीटर चलती है, ठीक है ना, 5 सेकेंड में 250 मीटर चलती है। तो अगर हम बात करें एक सेकेंड में, 5 सेकेंड में 250 मीटर, तो एक सेकेंड में क्या करेंगे, 5 को नीचे भाग कर लेंगे। एक एक नियम जो हमने पढ़ा होगा पहले कि 5 सेकेंड में 250 मीटर, तो एक सेकेंड में कितना हो जाएगा 250 बटे पाँच, मतलब 50 मीटर। अब अगर कोई train जो है एक सेकेंड में 50 मीटर चलती है तो इसका चाल क्या होगा, चाल क्या होता है, किसी एकांक समय में चली गई दूरी। तो एक सेकेंड में 50 मीटर, तो चाल कितना हो गया 50 मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना। चाल यही होता है कि किसी एकांक समय में चली गई दूरी। तो एक सेकेंड में 50 मीटर मतलब क्या हुआ कि उसका चाल हो गया 50 मीटर पर सेकेंड। तो हमें क्या पता चल गया, train का चाल पता चल गया। अब हमें क्या निकालना है, लंबाई। तो एक सेकेंड में कितना है 50 मीटर, तो या तो इक्वेशन ये ले लो या इक्वेशन ये ले लो। ये वाला थोड़ा छोटा इक्वेशन लग रहा है, तो एक सेकेंड में 50 मीटर है तो 10 सेकेंड में कितना होगा, एक सेकेंड में 50 मीटर है तो 10 सेकेंड में कितना होगा, 10 का मल्टीप्लाई कर देंगे मतलब 500 मीटर। अब 10 सेकेंड की वैल्यू कितना आ गया 500 मीटर। अगर यहाँ पे रख दें हम तो एल कितना हो जाएगा 500 मीटर। एल आ गया 500 मीटर, मतलब क्या हुआ, यही है train की लंबाई। क्या है ये, लेंथ ऑफ train. तो हमें पता चल गया train की लंबाई और train की चाल। So this is a best method I think for solving these kind of question जिसमें लेंथ दिए हों और टाइम दिया हो। तो इस टाइप को हम माइनस करके सब्ट्रैक्ट करके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और इजी से कर सकते हैं इसको सॉल्व। अगर हम बेसिक से करेंगे तो वो थोड़ा लेंदी हो जाएगा क्वेश्चन को सॉल्व करना। तो ये मेथड आपको अप्रोच, ये मेथड का जो अप्रोच है this is best for solving the question. चलिए एक क्वेश्चन और सेम कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है उसे करते हैं।
क्या बोल रहा है कि एक train जो है छः एक सौ बासठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को अठारह सेकेंड में पार करती है। एक सौ बासठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को अठारह सेकेंड में, तो train की लंबाई मान लेते हैं हम क्या है, एल, और एक सौ बासठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार कर रही है, मतलब खुद की लंबाई और प्लेटफॉर्म की लंबाई दोनों को पार करेगी, तो एल प्लस एक सौ बासठ कितने सेकेंड में पार करती है, अठारह सेकेंड में। अगला क्या बोल रहा है कि 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 15 सेकेंड में, मतलब खुद की लंबाई और 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को, मतलब दोनों की लंबाई पार करेगी कितने सेकेंड में, 15 सेकेंड में। अब हमें निकालना है train की चाल और लंबाई, मतलब एल निकालना है और train की चाल निकालना है। तो अगर हम इक्वेशन एक में दो को क्या कर दें, माइनस कर दें, तो एल से एल कट जाएगा, एक सौ बासठ में एक सौ बीस घटेगा तो कितना हो जाएगा, दो चार बयालीस मीटर, और इधर कितना हो गया, थ्री सेकेंड। तो तीन सेकेंड में बयालीस मीटर, तो एक सेकेंड में कितना हो जाएगा, तीन सेकेंड में बयालीस मीटर, तो एक सेकेंड में कितना हो जाएगा, बयालीस बटा तीन, कितना आएगा, तीन एकम तीन, तीन चौको बारह। मतलब क्या हुआ कि एक सेकेंड में चौदह मीटर चलती है, तो चाल कितना हो गया, चौदह मीटर पर सेकेंड। तो एक तो हमें पता चल गया उसका चाल, और दूसरा हमें क्या निकालना है, लेंथ। तो या तो इक्वेशन एक में रख दो या इक्वेशन दो में रख दो। चलिए हम इक्वेशन दो में रखते हैं अगर, तो या तो यहाँ से ले लो चाहे यहाँ से ले लो। तो जैसे कि पता है कि एक सेकेंड में चौदह मीटर, तो पंद्रह सेकेंड में कितना मीटर, एक सेकेंड में कितना मीटर चलता है वो, चौदह मीटर। तो अगर इक्वेशन दो ले रहे हैं तो पंद्रह सेकेंड में कितना हो जाएगा, पंद्रह गुणा चौदह, पंद्रह चौको साठ, पंद्रह कम पंद्रह, छः इक्कीस, ठीक है। तो ये हो गया पंद्रह सेकेंड में चली गई दूरी। अगर हम पंद्रह सेकेंड में चली गई दूरी को यहाँ पे रखते हैं तो बाई इक्वेशन दो से क्या हो जाएगा हमारा, एल प्लस एक सौ बीस किसके बराबर हो जाएगा, पंद्रह सेकेंड की वैल्यू दो सौ दस मीटर। तो अगर हम इसे सॉल्व करें तो एल बराबर कितना हो जाएगा, दो सौ दस माइनस एक सौ बीस, कितना हो गया, जीरो में जीरो, ग्यारह में दो गया नौ, दो में दो गया जीरो, तो नब्बे मीटर। सो ये हो गया एल की लंबाई। एल की लंबाई आ गया नाइन्टी मीटर, मतलब क्या हुआ, हमारे train की लंबाई हो गई। हमने train की लंबाई क्या माना था, एल, तो train train की जो लंबाई है वो आ गई हमारे पास 90 मीटर और train का चाल हो गया 40 metre per second. So this kind of question can be solve by these methods. ये शॉर्ट ट्रिक कह सकते हो या एक तरीका हो सकता है जिसे आप इजीली वे में सॉल्व कर सकते हो टाइम कंज्यूम कम करके। और अगर बेसिक मेथड जो हमने पहले पढ़ा है उससे करोगे तो क्वेश्चन उससे भी सॉल्व होगा, लेकिन इसमें जो आप टाइम बचा सकते हो। और मेन मोटिव किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में क्या होता है कि आपको टाइम बचा के जल्दी जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व करना है। सो, मुझे ऐसा लगता है कि इस टाइप के क्वेश्चन को आप इसी तरीके से करें तो आप अच्छे से और कम समय में सॉल्व कर सकते हैं। देखते हैं एक दो क्वेश्चन और। क्या बोल रहा है कि एक train में बारह बोगियां हैं। कितने बोगी हैं? बारह बोगी, और प्रत्येक बोगी की लंबाई जो है पंद्रह मीटर है। यह एक मनुष्य को पार करने में अठारह सेकंड लेती है। अगर दो डिब्बे अलग हो जाते हैं तो ये train उस मनुष्य को पार करने में कितना समय लगती है? तो देखिए हमें दिया है बारह, बारह बोगी मतलब कंपार्टमेंट, तो बारह कंपार्टमेंट किसी आदमी को पार करेगी तो कितने सेकंड में लेता है ये? अठारह सेकंड लेती है। ठीक है, ठीक है। और हमें ये पता है कि कोई train अगर किसी आदमी को पार करती है तो खुद की लंबाई को पार करती है। ठीक है, तो बारह कंपार्टमेंट जो है अठारह सेकंड लेती है। अब दो कंपार्टमेंट हट गया, मतलब दस, दस कंपार्टमेंट जो है कितने सेकंड लेगी। तो ये हमारे एक ऐकिक नियम जो हमने पढ़ा उससे सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर इसको आगे सॉल्व करें तो एक, एक कंपार्टमेंट जो है, एक कंपार्टमेंट को पार करने में कितना समय लगेगा? एटीन बाई ट्वेल्व सेकेंड। तो कितना, कितने बोगियां हैं? दो बोगी हट गई तो दस कंपार्टमेंट, दस कंपार्टमेंट को पार करने में कितना समय लगेगा? अठारह बटे बारह गुणे दस सेकेंड। इसको अगर हम और सॉल्व करें तो छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, दो पंचे दस, कितना आ गया? पंद्रह सेकेंड। सो ये हो गया हमारा आंसर। सो इसमें ये जो लंबाई दिया है कि प्रत्येक बोगी की लंबाई पंद्रह मीटर है, उसका कोई यूज नहीं है। सो आप डायरेक्ट इस तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं कि जितना कंपार्टमेंट है अठारह सेकेंड में, तो दस कंपार्टमेंट कितने सेकेंड में। सो चलिए आज के लिए इतना ही। I hope, uh, ये वीडियो आपको अच्छी लगी है। And if you like the video, please subscribe my channel and also like the video and hit the bell icon so that you can know the notification whenever I could post the new video. So till then, bye bye and thank you for watching.